नजर को बदलो, नजारे बदल जाएंगे, सोच को बदलो, सितारे बदल जाएंगे, कस्तिया बदलने के जवरुत नहीं है दोस्तो, दिसाओं को बदलो, किनारे बदल जाएंगे हाई दोस्तो, मैं राकिस कुमार, फिर आज आपके सामने हाजरो एक नई वीडियो के साथ साल में तो आपने काम किया 35 साल अगर कोई 30 साल की उमर में काम स्टार्ट करता है रिटायरमेंट साथ में तो वो करेगा 30 साल काम यानि कि आप पूरी जिंदगी 30 से 35 साल काम करते हो अब एक साल में कितने दिन होते हैं? 365, तो आप 365 दिन तो काम करते नहीं होगे, क्योंकि बीच में होली, दिपावली, छुटी, संडे की, तीज, तैवार, तो आपने काम किया 300 दिन, राइट, 300 दिन आपने काम किया, 35 साल काम किया, और परते दिन हम कितना काम करते हैं? 8 घंटे, काम किया 300 दिन, 35 सा किया और आठ गंटे पड़ते दिन किया तो आपने कितने घंटे काम किया इनको हम multiply कर देते हैं 300 into 35 into 8 यानि पूरी जिंदगी आपने जो काम किया वो 84 1000 घंटे आपने काम किया राइट दोस्तों यह 84 1000 घंटे गंटे नहीं है यह आपकी पूरी जिंदगी है इस पूरी जिंदगी में आपने जो 84 1000 घंटे लगाए हैं उसमें आपने कमाया क्या आई यह देखते हैं मान लो आज आपकी income है 20,000 रुपए इंडिया में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो 20,000 महीने के कमाते भी नहीं है और कुछ ऐसे भी होंगे जो 20,000 से जादा लेकिन calculation के लिए हम मान लेते हैं कि 20,000 आपकी पर मंत income है 12 महीने आप काम करते हो और 35 साल काम करते हो तो इनको भी हम फिर से multiply करते हैं 20 into 12 into 35 यानि कि आपने जो कमाया है पूरी जिन्दगी में 84,000,000 रूपए पूरी जिन्दगी की कमाई सिरफ 84,000,000 रूपए एक तरफ आपकी जिन्दगी है और दूसरी जिन्दगी भर की कमाई इनको divide कर दीजिए रजल्ट आपके सामने आदाएगी कि आपने क्या कमाया आपकी एक गंडे की किमत क्या है, 84 लाग को जब 84 हजार से डिवाइड करते हैं, तो आपकी जो एवरेज निकल के आती है, 100 रुपे परती घंटा, यानि इंकम आपकी 20,000 है, तो आप 100 रुपे परती घंटा कमा रहे हो, ज्यादा कुछ होनी की जोरत नहीं है, किसी के अगर 40, हजार है, तो वो 200 रुपे घंटा, और किसी की 60,000 इंकम है, तो वो 300 रुपे परती घंटा कमा रहे हो, अब इस 100 रुपे, 200 रुपे, 300 रुपे, परती घंटा आप जो कमा रहे हैं, क्या उससे जिंदगी कट जाएगी, नहीं, लेकिन लोग, लोग तो काट रहे हो, ये 100 जिंदगी तो कम्प्रोमाइज में बीतेगी, बीतेगी, और जब बात आती है कम्प्रोमाइज की, तो इनसान सबसे पहले कम्प्रोमाइज करता है अपने आप से अपने खर्चों में कटोती करना, उसके बाद बाली आती है बीवी की, बीवी के खर्चों में वो कटोती करन दोस्तो, क्या आप चाहते हो कि पूरी जन्दकी इससे तरह से compromising कुछ रहे, इससे तरह से adjustment कुछ रहे मैं नोकरी के खिलाफ नहीं हूँ, मैं नहीं कहता कि नोकरी मत करो बहुत अच्छी बात है, लेकिन नोकरी के साथ साथ भी कुछ अच्छा किया जा सकता है नोकरी होती है सिरफ अपना खर्चा चलाने के लिए अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए लेकिन अगर आपने अपने ड्रेम्स पूरे करने हैं तो कुछ एक्स्ट्रा आपको करना पड़ेगा तो क्या आप चाते हैं इस 100, 200, 300 पर घंटे के चक्रू से भार निकलना क्या आप चाते हो अगर आप चाते हो इस चक्रू से भार निकलना तो देखें हमारी नेक्स्ट वीडियो जिसमें मैं आपको बता हूँ कि कैसे आप बिना इन्वेस्टमेंट के दो घंटा पार्ट टाइम काम करके कैसे अपने ड्रेम्स को यहां से आप पूरा कर सकते हो पर उसके लिए सबसे पहले आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि निव वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे थैंक्यू वेलीच